CBI विवाद मामले को राखुल गांदे ने हला बोल आवहान पर कॉंग्रेस जैपूर की सड़कों पर रखी वहीं पर कॉंग्रेस ने जमकाय विरोध प्रदर्शनकर सरकार के खिलाफ नारे बाजी भीकी निस्तोरान प्रदेश रध्यक्ष सचिन पालेट समेत कई नेता मौजूद थे सरकार हल्ला बोलने का अउधार किया जिसके तर जैपूर में कांग्रेस सरकों पर उतार कर जमकर सरकार का विरोध पर्दर्शनकिया और सरकार के खिलाब जमकर नारे बाजी की हलाकि धारा 144 का हवाला दे कर पुलिस ने CBI मुक्चाले के बार धरना प्रदशन करने की जाज़त नहीं दे प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्स सचिन पाइलाट अविनाश पांडे की नित्रूत्य में पैदल मार्ज करते हुए CBI मुक्चाले की तरह बढ़ रहे थे लेकिन पुलिस ने CBI मुक्चाले से पहले ही कॉंग्रेसी नेताओं और कार्यकर्ताओं को रोक लिया इस दोरान कॉंग्रेसी नेताओं और पुलिस कर्यों की बीच हलका धक्का मुक्ची भी देखी गई सचीन पाइलेट ने पुलिस के रोके जाने के बाद सभा को संबोधित करते वे कहा कि देश में केंदर सरकार समवैधारिक संस्ताओं को खत्म कर रही है जिसका कॉंग्रेस पार्टी विरोध कर रही है और जिस पकार से आरूप पतरूप CBI पर हो रहा है आप समझ सकते हैं जो टेडिबिलिटी है वो समात हो चुकी है और इस सरकार ने लगातार अलग-अलग हमारी संस्ताओं को खतम करकर खोकला करने का काम किया है पुरा देश देख रहा है परदर्शन में जैपूर कॉंग्रेस के अलबा बाहर से भी भारी संख्या में कारी करता जूटे थे खास तोर पर महिलाओं की संख्या भी अच्छी खासी देखी गई कारिकर्म में कई नेताओं ने विरोध परदर्शन के बहाने अपना शक्ती परदर्शन भी किया बाबूलाल नागर और रोगुराई जैसे नेता बड़ी संच्छा में अपने समर्थकों के साथ इनी विरोध परदर्शन में शमिल हुए जैपुर कॉंग्रेस के नेताओं ने कहा कि कॉंग्रेस के वक्त CBI के दुर्फियों का आरोप नहीं लगता था CBI ने कई मौमलों में कॉंग्रेस नेताओं के खिलाब भी कारणवाय की थी लेकिन BJP सरकार ने तो CBI को ही खत्म करने का काम किया है ऐसी सरकार केबल CBI जैसी संस्थाओं के लिए ही नहीं बलकि देश के लोगतंतर के लिए भी खत्रा है लेकिन ब्रस्टाचार और इस बीजेपी के ताना शाय का खुलकर चवाब नहीं इस प्रकार से एक व्यक्ति को धिरोपित किया गया इंटरिम चीफ के रूप में जिनके उपर आरोप भी लगे में तो इस सारी बात इस बात की गवाह है कि आज देश देख रहा है कि एक ऐसा आपातकाल है जहां पर सारी स्वाइशाची संस्ताओं की संप्रभूता को उनकी जो एक सैंक्टिटी है उसे प्रहार किया जा रहा है आगात पहुंचाया जा रहा है जिसकी माद्यम से अब रष्टाचार पर पड़दा डाला जासे कि राफिर की जाच वो करने वाले थे से सारी कवाइद अपनाई गई तो इस बात का सूचक है कि आज जंता की आवाज को लेकर हम सड़कों पर हैं सीबिया मुख्याले के बार प्रदर्शन कर रहे हैं और जंता की साथ ये बताना चाहते हैं कि इस देश की सारी जो सायत्ता है उस पर प्रहार करके बोधी सरकार एक करकार को घेड़ने को लेकर कोई भी मौका छोड़ना नहीं चाहते सीबियाए पर ये सियासिस संग्राम आने वाले दिनों में और भी तेज देखने को मिल सकता है अबिनाश पांडे की लिडर्शिप में एक मार्च हुआ और यहां आकर पुलिस के साथ हलकी धका मुकी हुई टकराव की टकराव के हलात बने लेकिन पुलिस ने हवाला दिया कि धारा 144 है लिहाज़ा इनको आगे नहीं जाने दिया जिए जिए वापस लोड़ चुके हैं कैमरामेन विजे के साथ सुशान पारिक जी मीडिया